अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इंग्लिश की ऑनलाइन क्लास में आप सभी बच्चों का welcome है। हम इंग्लिश के चैप्टर नंबर थ्री के bookwork को कंटिन्यू करने जा रहे हैं, तो सभी बच्चे अपनी इंग्लिश की बुक ओपन कर लीजिए। पेज नंबर ट्वेंटी थ्री से स्टार्ट करेंगे। पेज नंबर ट्वेंटी थ्री पर है A part. Now place the in the right place in these sentences. The letters A, B and C refer to the rules above. यानी नीचे आपको कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं, इसमें आपको द का यूज़ करना है। चलिए पहले समझते हैं कि द का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है। जब हम किसी भी चीज़ के बारे में बात करते हैं और फिर हम दोबारा से उसी चीज़ के बारे में, मतलब हम दोबारा से उसी चीज़ के बारे में कहते हैं, तो वहाँ द का यूज़ करते हैं। और द का वर्ड, द का जो यूज़ करते हैं वो कॉमन नाउन के लिए भी करते हैं। यानी कोई भी कॉमन नाउन जैसे बुक्स, कॉपीज़, इनसे पहले भी द का इस्तेमाल किया जाता है। या कोई भी स्पेसिफिक थिंग जैसे कि मॉन्यूमेंट्स के बारे में अगर हम रीड कर रहे होते हैं तो वहाँ पर हम मॉन्यूमेंट से पहले द का यूज़ करते हैं। यानी कोई भी ऐसी चीज़ जो सिर्फ एक है उससे पहले भी हम द का यूज़ करते हैं। चलिए नीचे सेंटेंसेस में देखते हैं कि किस तरीके से द का यूज़ किया जाता है। जब आप सेंटेंस करेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। जैसे फर्स्ट है, I met him at railway station. मैं उससे रेलवे स्टेशन पर मिला। He was in a great hurry, और वह बहुत जल्दी में था। तो I met him at the railway station, railway station से पहले द का यूज़ किया गया है, है ना। तो यहाँ पर रेलवे स्टेशन कॉमन नाउन है और मैंने अभी आपको बत-, बताया था कि जहाँ पर भी कॉमन नाउन होती है उससे पहले भी द का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है second, they gave me a bag of bananas and lemons to carry, bananas were really heavy. तो देखिए इसका सेंटेंस किस तरीके से बनाएंगे। They gave me a bag of bananas and lemons to carry, the bananas were really heavy. इसमें है कि उसने मुझे बैग दिया ले जाने के लिए, उसमें बनाना और लेमन थे, यानी नींबू और केले थे, लेकिन बनानाज वर रियली हेवी, लेकिन जो केले थे वो बहुत ही ज़्यादा हेवी लग रहे थे, है ना। They gave me a bag of bananas and lemons to carry. फिर फुल स्टॉप के बाद यहाँ पर द लगाएंगे। अगर नाउन प्लूरल होती है तो प्लूरल नाउन से पहले भी द लगाया जाता है। आपको कैसे पता चलेगा कि नाउन प्लूरल है? एस लगा होगा उसके आगे, है ना। तो फुल स्टॉप के बाद द का यूज़ किया जाता है, तो इसलिए यहाँ पर the bananas were really heavy ये लिखेंगे। थर्ड है I looked at clock but it had stopped, यानी मैंने घड़ी की तरफ देखा लेकिन घड़ी रुकी हुई थी। तो I looked at the clock but it had stopped. मैंने अभी आपको ऊपर भी बताया था कि कॉमन नाउन से पहले द का यूज़ किया जाता है। तो I looked at the clock but it had stopped.
नेक्स्ट है fourth, sun shone so brightly on the glass building that we had to shade our eyes to see it. इसमें द ये देखिए यहाँ बीच में दिया गया है, लेकिन जितनी भी हमारी नेचुरल थिंग्स हैं जैसे कि प्लैनेट्स हो गए या सन, मून, स्टार्स, गैलेक्सीज, इनसे पहले द का यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर सिंगल सन था तो यहाँ सन से पहले द का यूज़ करेंगे, है ना। और मैंने अभी आपको ऊपर भी बताया था, जो कोई भी ओनली थिंग्स होती है यानी कोई भी वाहिद चीज़ होती है, अकेली वस्तु होती है, उससे पहले भी द का यूज़ किया जाता है। जैसे सन, सन एक ही है ना, तो इसलिए सन से पहले द का यूज़ किया गया है। The sun shone so brightly on glass building that we had to shade our eyes to see it. Next है, नेक्स्ट पेज पे fifth question, there has been a theft in the neighbourhood, we should phone police. कि यहाँ हमारे पड़ोस में एक चोर है तो हमें पुलिस को फ़ोन करना चाहिए। तो there has been a theft in the neighbourhood, we should phone the police. Police भी यहाँ पर कॉमन नाउन है तो इसलिए पुलिस से पहले द लगाया गया है, है ना। मैंने अभी आपको बताया था कि जहाँ पर भी कॉमन नाउन होती है तो कॉमन नाउन से पहले द का यूज़ किया जाता है। सिक्स्थ है, he had a walking stick but he was not using it, I wondered why he had brought stick. उसके पास एक वॉकिंग स्टिक थी, वॉकिंग स्टिक कहते हैं जिसको पकड़कर चलते हैं, but he was no, he wasn't using it, लेकिन वह उसका इस्तेमाल नहीं कर रहा था। आई वंडर्ड यानी मैंने हैरानी से कहा, why he had brought stick, कि उसने स्टिक खरीदी क्यों, है ना, कि उसने स्टिक खरीदी क्यों थी जब वो उसका यूज़ ही नहीं करता है। तो he had a walking stick, तो इसका लिखेंगे he had a walking stick but he wasn't use it, I wondered why he brought the stick. यहाँ पर भी स्टिक कॉमन है, कॉमन नाउन है, तो इसलिए स्टिक से पहले द लगाएँगे। Have you met head teacher, she is very friendly. क्या आप हेड टीचर से मिले थे, वो बहुत फ्रेंडली हैं। तो इसमें लिखेंगे have you met the head teacher, यहाँ पर हेड टीचर कॉमन नाउन है तो इसलिए द का यूज करेंगे, है ना। She is very friendly, क्योंकि टीचर तो और भी हो सकती है, इंग्लिश टीचर, हिंदी टीचर, तो इसलिए हेड टीचर से पहले यहाँ पर द का यूज़ है और ये कॉमन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है B part, rewrite the following sentences in their negative form, you may use contractions. नीचे कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं, ये एफर्मेटिव सेंटेंसेस हैं यानी नॉर्मल सेंटेंसेस हैं, इनको नेगेटिव में आपको चेंज करना है, है ना, नहीं लगाना है इन सेंटेंसेस में। जैसे फर्स्ट है I want to play here, यानी मैं यहाँ खेलना चाहता हूँ। I didn't want to play here, यानी मैं यहाँ नहीं खेलना चाहता। डिडंट का मतलब नोट आ गया ना तो नहीं, हमें नेगेटिव सेंटेंस लिखने हैं, नेगेटिव फॉर्म में इनको लिखना है तो नॉट लगाना है सब सेंटेंसेस में। जैसे सेकंड है we are in the park, कि मैं पार्क में हूँ, तो we are not in the park, कि मैं पार्क में नहीं हूँ। इसी तरीके से थर्ड है Robin Hood helped the poor, कि रॉबिन हुड, रॉबिन हुड ने गरीबों की मदद की, तो आंसर है Robin Hood did not help the poor. अब आप देखिए अगर, अ, पास्ट इंडेफिनेट टेंस है, पास्ट इंडेफिनेट का अगर एफर्मेटिव सेंटेंस है तो एफर्मेटिव सेंटेंस में do, a, did का यूज़ नहीं किया जाता है और इसलिए वहाँ पर वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है। लेकिन अगर नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंस होता है, उसके अलावा यानी कोई भी सेंटेंस होगा एफर्मेटिव के अलावा, तो वहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी। तो यहाँ ऊपर सेकंड फॉर्म का यूज़ किया गया है, लेकिन हमें नीचे फर्स्ट फॉर्म लिखनी है क्योंकि ये नेगेटिव सेंटेंस है पास्ट इंडेफिनेट का। तो Robin Hood did not help the poor, कि रॉबिन हुड ने गरीबों की मदद नहीं की। फोर्थ है she made the dress, कि उसने ड्रेस बनाई। She didn't make the dress, यहाँ पर मेड था, सेकंड फॉर्म थी, जब हमने नोट लगा दिया तो फर्स्ट फॉर्म आ जाएगी। She didn't make the dress, यानी उसने ड्रेस नहीं बनाई। आई नेक्स्ट है I am going to buy some fresh fruits, यानी मैं कुछ फ्रेश फ्रूट्स खरीदने जा रहा हूँ। तो I am not going to buy some fresh fruits, कि मैं फ्रेश फ्रूट्स खरीदने नहीं जा रहा हूँ, है ना। नेक्स्ट है sixth, Aruna was, Aruna has prepared lunch, Aruna ने लंच प्रिपेयर किया, तो नोट लगाएँगे तो Aruna has not prepared lunch, ये अरुणा ने लंच प्रिपेयर्ड नहीं किया। सेवन्थ है रमन पेड द बिल, अब यहाँ पर भी पेड सेकंड फॉर्म है, तो जब did, a, note लगाएँगे इसमें, जब पास्ट इंडेफिनेट के एफर्मेटिव सेंटेंस को नेगेटिव बनाएँगे तो Rama did not pay the bill, यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी, ऊपर सेकंड फॉर्म दी गई है, यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म लगाएँगे, तो Raman did not pay the bill, कि रमन ने बिल पे नहीं किया। अब है next question C part, change the following sentences into question form. ऊपर वाले हमने सेंटेंसेस को नेगेटिव फॉर्म में किया था, अब हमें इंटेरोगेटिव फॉर्म में करना है, यानी क्वेश्चन मार्क लगाना है, इनके क्वेश्चंस बनाने हैं। जैसे कि आपको एग्जांपल में दिया गया है, our school will remain closed on Saturday, कि हमारा स्कूल सैटरडे में क्लोज रहेगा। सो will our school, जब हम इसमें, अ, जब हम इसका इंटेरोगेटिव सेंटेंस बनाएँगे, यानी जब हम इसको क्वेश्चन बनाएँगे, तो जो हमारी हेल्पिंग वर्ब है वो पहले आ जाएगी। Will our school remain closed on Saturday. उसके बाद जब भी हम कोई भी क्वेश्चन पूछते हैं तो क्वेश्चन मार्क लगाना ज़रूरी होता है, तो लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगाएंगे। इंटेरोगेटिव सेंटेंस जो होते हैं उसमें क्वेश्चन मार्क लगाना ज़रूरी होता है और हेल्पिंग वर्ब पहले आती है सब्जेक्ट से। ओके, तो पहले ये सेंटेंस था कि हमारा स्कूल बंद रहेगा सैटरडे को। जब हमने इसको चेंज किया, इंटर-, इंटेरोगेटिव बनाया, तो will our school remain closed on Saturday, कि क्या हमारा स्कूल सैटरडे को क्लोज रहेगा। तो ये इस तरीके से इंटेरोगेटिव सेंटेंस बन गया। अब है first, they will visit the zoo on Monday, कि वो मंडे को जू जाएंगे। अब जब इसका इंटेरोगेटिव सेंटेंस बनाएंगे तो जो हमारी हेल्पिंग वर्ब है विल, वो पहले आ जाएगी। So will they visit the zoo on Monday. तो अब इसका क्वेश्चन बन गया कि क्या वे मंडे को जू जाएंगे। सेकंड है this tree will bear the fruit next year, यानी ये प-, पेड़ अगले साल फल देगा। तो जब इसको इंटेरोगेटिव सेंटेंस बनाएंगे तो ये जो हेल्पिंग वर्ब है ये पहले आ जाएगी। Will this tree bear the fruit next year, कि क्या ये पेड़ अगले साल फल देगा, और लास्ट में आएगा क्वेश्चन मार्क। इसी तरीके से third, they will not play hockey, कि वे हॉकी नहीं खेलेंगे। तो जब इसका इंटेरोगेटिव सेंटेंस बनाएंगे, यानी जब इस सेंटेंस का हम क्वेश्चन बनाएंगे तो हेल्पिंग वर्ब फिर से, फिर से पहले आ जाएगी। तो will they not play hockey, कि क्या वे हॉकी नहीं खेलेंगे, और लास्ट में क्वेश्चन मार्क आ जाएगा। इसी तरीके से fourth, the police will arrest the thief, कि पुलिस चोर को अरेस्ट करेगी। अब इसमें भी विल पहले आ जाएगा, तो will the police arrest the thief, यानी क्या पुलिस चोर को पकड़ेगी, अरेस्ट करेगी, तो लास्ट में आ जाएगा क्वेश्चन मार्क। नेक्स्ट है fifth, the farmer will sow the seeds in the field, कि किसान बीज बोएगा खेत में। और जब इसका इंटेरोगेटिव सेंटेंस बनाएंगे तो जो हेल्पिंग वर्ब है वो पहले आ जाएगी। Will the farmer sow the seeds in the field, कि क्या फार्मर बीज बोएगा खेत में, और फिर क्वेश्चन मार्क लगा देंगे लास्ट में, तो ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस बन जाएगा। तो उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन भी समझ आया होगा। अब नेक्स्ट है राइटिंग फन, इसमें आपको लेटर लिखना है। Write a letter for your brother wishing him luck in the forthcoming exam. Forthcoming examination का मतलब होता है आने वाले एग्जाम्स, है ना। तो आपको अपने भाई को लेटर लिखना है और उसको विश करना है। विश करते हैं ना best of luck for your exam, तो इस तरीके से आपको एक लेटर लिखना है अपने भाई को और उसको विश करना है उसके आने वाले एग्जाम्स के लिए। डियर फराज, मैंने यहाँ पर फराज लिखा है, आप अपने भाई का नाम लिखिएगा यहाँ पर, जो भी आपका भाई है। I just got to know about your forthcoming exams. I would like to wish you all the best for your exams and waiting to enjoy with you during the holidays.
कि मैं जानना चाहती थी कि तुम्हारे एग्ज़ाम्स कब हैं और और मैं चाहती हूँ कि तुम्हारे पेपर बहुत ही अच्छे से हो जाएं और मैं इंतज़ार कर रही हूँ तुम्हारी छुट्टियों का, यानी छुट्टियों के दरमियान, छुट्टियों के दौरान हम हम इंजॉय करेंगे, यानी मस्ती करेंगे। अब यहाँ नीचे है योर्स अफेक्शनेटली, तो इसके नीचे आपको अपना नाम लिखना है, जो भी आपका नाम है आप वो लिख दीजिए। जो बॉयज़ हैं वो अपना नाम लिखेंगे और जो गर्ल्स हैं वो अपना नाम लिखेंगी। योर्स अफेक्शनेटली फायज़ा। इसी के साथ इंग्लिश के चैप्टर नंबर थ्री का bookwork आपका कंप्लीट होता है। चलिए नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thank you very much. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।